हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Ashish Tiwari और आज हम बात करेंगे बाहुबली फेम सुपरस्टार prabhas और shraddha Kapoor स्टारर फिल्म Saaho के बारे में। और जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि मैं फिल्म को एज अ क्रिटिक रिव्यू नहीं करूंगा, लेकिन नॉर्मल दर्शक की तरह ईमानदारी से फिल्म की खूबियों और खामियों पर बात करूंगा। सबसे पहले बात करते हैं फिल्म Saaho की कहानी पर। फिल्म की कहानी की शुरुआत में दिखाया जाता है कि विदेश में रहने वाले मल्टी मिलियनेयर रॉय, जिसका किरदार निभाया Jackie Shroff ने, वो इंडिया में एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट लगाना चाहते हैं। इसके लिए वो इंडियन मिनिस्टर को अगवा करके ले आते हैं और इलीगल तरीके से उनसे परमिशन ले लेते हैं अपने पावर प्रोजेक्ट के लिए। इसके बाद रॉय मुंबई पहुंचते हैं, लेकिन उनका मर्डर करवा दिया जाता है। रॉय के मर्डर के साथ साथ वो जो शिप में अपने साथ करोड़ रुपए लेकर आए होते हैं वो भी चोरी हो जाते हैं। और इसी बीच मुंबई में भी एक के बाद एक कई बड़ी चोरी की वारदातें होती हैं और मुंबई पुलिस इस तफ्तीश में लग जाती है कि आखिर ये चोरी कर कौन रहा है। मुंबई पुलिस एक टीम बनाती है जिसको हेड करने की जिम्मेदारी मिलती है अशोक चक्रवर्ती को, जिसका किरदार निभाया है prabhas ने। और अशोक चक्रवर्ती अपनी टीम में एक तेज तर्रार लेडी पुलिस ऑफिसर को रिक्रूट करता है, जिसका किरदार निभाया है shraddha kapoor ने। और आगे की जो कहानी है वो इस तरफ अनफोल्ड होती है कि आखिर ये चोरी कर कौन रहा है, किस मकसद से कर रहा है और उस चोरी के पीछे क्या चीजें चल रही हैं। इस कहानी में काफी उतार चढ़ाव आएंगे, लेकिन एंड में आपको एक बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं एक्टिंग की। इस एक्शन थ्रिलर को अपने कंधे पर पूरी तरीके से उठाया है prabhas ने। prabhas ने जबरदस्त एक्शन किया है, उनकी एक्टिंग दमदार लगी है। जब भी वो पर्दे पर आए हैं तो पूरी तरीके से छाए हुए दिखाई दिए। वहीं फीमेल लीड shraddha kapoor ने भी अपना काम बखूबी निभाया है। prabhas के साथ उनकी जोड़ी काफ़ी रिफ्रेशिंग लगी है। लेकिन सबसे ज़्यादा सरप्राइजिंग लगे हैं वो हैं Chunky Panday. उनका नेगेटिव अवतार, फियर्स अवतार काफ़ी अलग लगा है। इसके अलावा फिल्म में Jackie Shroff, Mahesh Manjrekar, Mandira Bedi, Murali Sharma, इन सभी ने अपना काम ठीक निभाया है। अब बात करते हैं फिल्म के डायरेक्शन की। फिल्म को डायरेक्ट किया है Sujeeth कुमार ने। फिल्म का जो पहला हाफ है वो काफ़ी लंबा लगता है और उसमें कई सारे लूप होल्स दिखाई देते हैं। आ, ऐसा लगता है कि Sujeeth कुमार जो हैं उन्होंने इतनी बड़ी स्टार कास्ट के साथ वो जस्टिस नहीं कर पाए हैं। सेकेंड हाफ में थोड़ा पेस बढ़ता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग सीन्स आते हैं और लास्ट में काफ़ी अच्छा एक ट्विस्ट भी दिखाई देता है। लेकिन उसके बावजूद जो फिल्म का जो ग्रिप है वो छूटता हुआ दिखाई देता है। आ, फिल्म आपको काफ़ी लंबी लगने लगती है और फिल्म में जो गाने हैं वो ऐसा लगता है ये काफ़ी अनटाइमली है, इस जगह पे आना नहीं था या उनकी ज़रूरत नहीं थी, फिर भी गानों को रखा गया है। अगर उन चीज़ों को अवॉइड करते फिल्म की लेंथ थोड़ी कम होती तो फिल्म और ज़्यादा अच्छी लग सकती थी। उसके अलावा ऐसा लगता है कि आ, कई सारे जो बड़े एक्टर्स हैं उनको फिल्म में कास्ट तो किया गया है, लेकिन उनके जो रोल है, उनके जो कैरेक्टर को उस तरीके से डिफाइन नहीं किया है जितना वो किया जा सकता था। Sujeeth ने काफ़ी सिनेमेटिक लिबर्टी लेने की कोशिश की है। कई सीन जो हैं वो आपको इलॉजिकल लगेंगे। हालांकि फिल्म का जो एक्शन है वो इंटरनेशनल लेवल का है और इसे देखकर आपको कई सारी हॉलीवुड फिल्म की भी याद आएगी, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि कुछ इसमें कमी सी रह गई है, कुछ खटकता है आपको, क्योंकि इतनी बड़ी स्टार कास्ट, इतना अच्छा एक्शन, इतने बड़े प्रोडक्शन लेवल पर फिल्म जब बनी है तो वो जो एंड रिजल्ट आपको दिखना चाहिए वो दिखता नहीं है। आखिर में उन पॉइंट्स पर बात करते हैं कि फिल्म को क्यों देखा जाए। तो सबसे पहले अगर आप एक्शन थ्रिलर फिल्म्स के शौकीन हैं तो ये फिल्म आपके लिए परफेक्ट ऑप्शन है।
क्योंकि फिल्म का जो एक्शन है वाकई कमाल है। कई सांसें रोक देने वाले सीन्स इसमें दिखाई देंगे जो वाकई लाजवाब हैं। इसके अलावा अगर आप prabhas के फैन हैं तो आप निराश नहीं होंगे, क्योंकि जब भी वो स्क्रीन पर आए हैं कमाल लगे हैं, उन्होंने लाजवाब एक्टिंग की है। अगर आपको दिल से दिया हुआ है मेरा ये रिव्यू पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए Bollywood now.